जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों 83 तेजस एयरक्राफ्टों के अप्रूवल के बाद अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि कब तक हम अपने एयरक्राफ्टों में विदेशी इंजनों का इस्तेमाल करेंगे, मतलब कब इंडिया अपना खुद का जेट इंजन का डेवलपमेंट करेगा और इससे ही अपने फ्यूचर के हर एक एयरक्राफ्ट को पावर सप्लाई करेगा। और दोस्तों इन्हीं बातों के ऊपर हाल ही में कुछ ऐसे खुलासा किया गया है जिसके बाद हमें एटलीस्ट ये पता चलना संभव हो पाएगा कि भारत के फ्यूचर में एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले जेट इंजन को लेके फिलहाल क्या प्लान है और किस तरीके से कौन से जेट इंजन के डेवलपमेंट के ऊपर डीआरडीओ और भारत के अन्य ऑर्गेनाइजेशनों के द्वारा काम किया जा रहा है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंडिया के फ्यूचर जेट इंजन डेवलपमेंट के एक नया अपडेट के बारे में बताऊंगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों इंडिया की तरफ से जो 83 तेजस एयरक्राफ्टों के खरीदने के लिए अप्रूवल दिया गया है, इसमें फिलहाल अमेरिका द्वारा बनाया हुआ GE 404 इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा। पर दोस्तों जेट इंजनों के डेवलपमेंट के मामले में इंडिया जो पीछे है उस गैप को पूरा करने के लिए इंडिया की तरफ से भी भरपूर प्रयास किया जा रहा है। खास करके इंटरनेशनल पार्टनरों के साथ मिलकर 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट वाला एक हाई थ्रस्ट इंजन निर्माण का प्रयास इंडिया के द्वारा किया जा रहा है, ताकि इंडिया इन इंजनों का इस्तेमाल 2035 के बाद इंडिया में बनने वाले हर एक फाइटर एयरक्राफ्टों में कर सके। इवन इसके अलावा जो एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट किया जा रहा है उसके टेस्टिंग फेज में भी इन इंजनों का इस्तेमाल किया जा पाए, ताकि ज्यादा फॉरेन कंट्रियों के ऊपर डिपेंडेंट होना ना पड़े। इवन AMCA जैसे एयरक्राफ्टों के लिए भी इंडिया अपने इंजनों का निर्माण करना चाहता है, ताकि हाल ही के दिनों में General Electric के साथ इंजनों को लेकर जो समझौते का प्रयास किया जा रहा था उसमें जो मुश्किल आए, ऐसे मुश्किल आने वाले समय में ना आए। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि AMCA में इंडिया द्वारा तेजस मार्क टू के जैसे ही GE 414 इंजनों के इस्तेमाल करने का बात कहा गया था। इवन इंडिया और अमेरिका के बीच में General Electric के इस इंजन को लेके टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को लेके भी बात हो रहा था, लेकिन अमेरिकी कंपनी की तरफ से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में प्रॉपर्टी राइट देने के ऊपर आनाकानी किया गया। और दोस्तों इसके वजह से अमेरिका भारत को इंजन के कोर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के लिए तैयार नहीं हुआ और इसीलिए टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में GE 414 इंजनों को भारत में निर्माण करने का जो प्रोसेस था उसे भी रद्द किया गया। पर दोस्तों General Electric के साथ यह प्रोसेस रद्द होने के बाद अमेरिकी दूसरा और एक कंपनी मतलब प्रिटी विटनी के तरफ से भी अपने टर्म्स एंड कंडीशन को थोड़ा आसान किया गया, लेकिन अभी भी कोर टेक्नोलॉजी को लेके मुश्किलें आ रहा है। दोस्तों ऐसे ही मुश्किलों को दूर करने के लिए और इंजनों के टेक्नोलॉजी को हासिल करने के लिए भारत द्वारा अमेरिका के अलावा ब्रिटिश और फ्रेंच ऑर्गेनाइजेशनों के साथ भी बातचीत किया जा रहा है। हाल ही में आप लोग सुने होंगे कि फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन के डिप्लोमेटिक एडवाइजर इमैनुअल बोन के भारत दौरा हुआ था। और दोस्तों सुनने को यह भी आ रहा है कि इस दौरे के दरमियान इंडिया और फ्रांस के बीच में जेट इंजन के टेक्नोलॉजी को लेकर भी बातचीत हुआ है, जहां पे फ्रांस द्वारा m 383 इंजन मतलब राफेल में इस्तेमाल होने वाले इंजनों के तर्ज पे ही भारत के साथ जेट इंजन निर्माण करने के लिए बातचीत किया जा रहा है तो वहीं पे फ्रांस द्वारा राफेल के इंजनों को भी भारत में निर्माण करने का बात कहा जा चुका है। दोस्तों, इसके अलावा Rolls Royce कंपनी के साउथ एशिया के डायरेक्टर द्वारा भी हाल ही में बयान देते हुए कहा गया कि इंडिया और Rolls Royce के बीच में टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को लेकर भी बातचीत हो रहा है ताकि इंडिया के कंपनी और Rolls Royce एक साथ मिलकर एक नया न्यू जनरेशन के इंजन का डेवलपमेंट कर पाए। दोस्तों Rolls Royce की तरफ़ से ऑलरेडी इंडियन एयरफोर्स के फ्यूचर एयरक्राफ्टों के लिए EJ 200 मतलब यूरोफाइटर टाइफून में इस्तेमाल होने वाले इंजनों को ही तर्ज पे एक हाई थ्रस्ट इंजन बना के देने का बात कहा गया था, लेकिन अब Rolls Royce का कहना यह है कि इंडिया के द्वारा कोई नया इंजन डेवलप करने के लिए Rolls Royce के साथ काम करने का इरादा जताया जा रहा है, जो इंजन में ज़्यादातर इंडिया के द्वारा डेवलप किया हुआ टेक्नोलॉजी का ही इस्तेमाल होगा। दोस्तों, इसका मतलब यह है कि इंडिया अपने Kaveri engine को डेवलप करने के लिए जो इक्विपमेंटों का डेवलपमेंट किया है, उसका ही इस्तेमाल करके इंडिया अब Rolls Royce की मदद से नया जनरेशन के इंजन को तैयार करना चाहता है। जबकि सैफरॉन मतलब फ्रांस के कंपनी के द्वारा भी कुछ साल पहले ऐसे ही बयान देते हुए कहा गया था कि इंडिया के जो Kaveri इंजन है, उसमें जो फ्लॉज है उसे दूर करने के लिए सैफरॉन भारत के साथ काम करना चाहता है और जो छत्तीस राफेल एयरक्राफ्टों के ऑफसेट क्लॉज है उसके तहत Kaveri इंजन के डेवलपमेंट में कंपनी के द्वारा इन्वेस्टमेंट करने का भी बात कहा गया था। लेकिन फाइनली दोनों देशों के बीच में इन मुद्दों के लेकर कुछ मुश्किलें आया जिसके वजह से इसे आगे बढ़ाना संभव नहीं हो पाया। दोस्तों, इवन आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि Rolls Royce और भारत के बीच में जो नया जनरेशन के इंजन को लेकर बातचीत किया जा रहा है, वो संभवित एक फ्यूचर जनरेशन का टेक्नोलॉजी होगा जो भारत अपने AMCA 5.5 जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के अलावा सिक्स जनरेशन के फ्यूचर एयरक्राफ्टों में भी इस्तेमाल कर पाए। दोस्तों, इंडिया द्वारा कई सारे फाइटर एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट किया जा रहा है, जिनमें तेजस मार्क वन ए जहाँ पे अप्रूवल हासिल कर चुका है तो वहीं पे मार्क टू जल्द ही टेस्ट के लिए तैयार हो जाएगा, जबकि इसके अलावा नेवी के twin engine fighter, air force के 5.5 जनरेशन फाइटर और अन्य कुछ और भी कॉन्सेप्ट है, जिनमें से ज़्यादातर एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट फ़ेज़ में तो इंपोर्टेड इंजनों को लेकर काम किया जाएगा, लेकिन फाइनल वर्जन में इंडिया द्वारा अपना ही निर्मित इंजनों का इस्तेमाल का बात कहा जा रहा है। इवन दोस्तों, ये जो फाइटर एयरक्राफ्ट है, इन सब में से ज़्यादातर फाइटर एयरक्राफ्टों का लाइफ स्पैन तीस से चालीस साल है और इन लाइफ स्पैन के दरमियान कई बार इंजनों को बदलने का भी ज़रूरत पड़ता है। ऐसे मौके में भारत को अगर हर बार विदेशी कंपनियों से इंजनों को परचेस करना पड़ा तो ये काफ़ी महँगा और टाइम टेकिंग प्रोसेस बन सकता है और इसी वजह से ही इंडिया द्वारा इंजन के डेवलपमेंट के ऊपर इतना ज़्यादा फोकस दिया जा रहा है। दोस्तों, इंजनों को डेवलपमेंट के लेकर फ़िलहाल जो दो मेमोरेंडम ऑफ़ अंडरस्टैंडिंग के तहत इंडिया द्वारा आगे बढ़ाया जा रहा है, उनमें सबसे प्रमुख है सैफरॉन के साथ 110 किलोन्यूटन वाले इंजन का डेवलपमेंट, जबकि इसके अलावा Rolls Royce के साथ 140 किलोन्यूटन के इंजन को भी इंडिया द्वारा बनाया जाएगा। दोस्तों, बेसिकली माना जा रहा है कि इनमें से ज़्यादातर इंजनों का इस्तेमाल इंडिया अपने ट्विन इंजन फाइटर एयरक्राफ्टों में करेगा, जबकि 140 किलोन्यूटन वाले जो इंजन है, संभावित इसका इस्तेमाल इंडिया अपने AMCA मार्क टू में करे। एक अनुमान के मुताबिक जिस तरीके से इंडिया द्वारा आगे बढ़ा जा रहा है, इससे आने वाले सात साल के अंदर इंडिया के पहला इंजन तैयार हो सकता है और इस टाइमलाइन में अगर कोई डिले नहीं होता है तो संभावित तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के आखिर के कुछ एयरक्राफ्टों में ऐसे इंजनों का इस्तेमाल किया जा सकता है और twin engine deck based fighter aircraft जैसे कॉन्सेप्टों के प्रोटोटाइप में भी इन इंजनों का इस्तेमाल किया जा सकता है। फिलहाल तो तेजस मार्क टू और एएमसीए के मार्क वन वर्जन के लिए इंडिया द्वारा जीई फोर वन फोर इंजनों को खरीदने का बात कहा गया है और इन इंजनों का इस्तेमाल एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के साथ साथ इनिशियल वर्जनों में भी किया जाएगा, जबकि माना जा रहा है कि फाइनल वर्जनों के अलावा पहले अपग्रेडेशन के दरमियान ही जीई फोर जीरो फोर को रिप्लेस करते हुए इंडिजीनियस इंजनों को लगाया जा सकता है। दूसरे और एक अनुमान के मुताबिक जिस तरीके से इंडिया अब इंडिजीनियस फाइटर एयरक्राफ्टों की तरफ आगे बढ़ रहा है और जिस तरीके से एयरफोर्स और नेवी की तरफ से विदेशी एयरक्राफ्टों के जगह इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों को बेड़े में शामिल करने का बात कहा जा रहा है, उससे आने वाले तीस साल के अंदर इंडिया को कम से कम एक हजार इंजनों का जरूरत पड़ सकता है। और दोस्तों इतने बड़े संख्या के इंजनों को इंपोर्ट करना लगभग नामुमकिन है। और दोस्तों ये नामुमकिन इसीलिए भी है क्योंकि इतने बड़े संख्या का इंजनों को इंपोर्ट करने के लिए काफी ज्यादा खर्चा भी है और दूसरी तरफ ये इंडियन एयरफोर्स के फ्यूचर फाइटर एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्टों को भी डिले कर सकता है। एग्जाम्पल के रूप में आप तेजस एयरक्राफ्ट के प्रोजेक्ट को ही देख ले, इसे जब पहले बनाया गया था तब इसमें कावेरी इंजनों का इस्तेमाल करने का बात कहा गया था, लेकिन इंजनों के डिले होने की वजह से तेजस एयरक्राफ्ट के प्रोग्राम भी इतना हद तक डिले हो चुका है कि फर्स्ट फ्लाई के बीस साल के बाद ही बड़े आकार का ऑर्डर देना संभव हो पा रहा है। ऐसा ही मुश्किलों से इंडिया के twin engine deck based fighter aircraft और एएमसीए जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को गुजरना ना पड़े बोल के माना जा रहा है कि जल्द ही टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के साथ साथ जॉइंट वेंचर को डेवलपमेंट जैसे कॉन्सेप्टों को भी आगे बढ़ाते हुए इंडिया द्वारा जल्द ही इंजनों के मैन्युफैक्चरिंग और इंजनों के प्रोक्योरमेंट को लेके कोई बड़ा समझौता किया जा सकता है और संभावित इस साल के अंत तक इंडिया द्वारा ऐसे बड़े अनाउंसमेंट भी किया जाए जिससे हम लोगों को एटलीस्ट ये अंदाजा लगाने में आसानी हो कि इंडिया कौन से इंजन को पहले डेवलप करेगा और क्या एक ही इंजन इंडिया डेवलप करने की तरफ आगे बढ़ेगा या फिर दोनों ही जो ज्वाइंट वेंचर को लेकर बात किया जा रहा है उसमें दो अलग अलग टाइप के इंजनों का डेवलपमेंट किया जाएगा। इवन दोस्तों संभावनाएं तो ये भी है कि पहले फेज में इंडिया द्वारा एक सौ दस किलोन्यूटन वाले इंजन का डेवलपमेंट किया जाए, जबकि बाद में उसे मजबूत करते हुए एक अपग्रेडेड एक सौ तीस या एक सौ चालीस किलोन्यूटन इंजन में तब्दील किया जाए। देखना अब यह है कि Rolls Royce और सैफरन के बीच में से कौन से कंपनी को इंडिया द्वारा चुना जाता है और कौन सा इंजन आने वाले समय में हमारे जरूरतों को पूरा करेगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।